प्रेंस आज का जो हमारा निव कलेक्शन है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ एक्चिलिए बी हुई स्पेशल हमारा बी हुई फेस्टिवल बहुत जल नजदी का रहा है 14-15 को जो सेलिब्रेशन होगा रोंगाली बी हुई तो प्रेंस वही उसी पैटरें निव रिए वल आने बाला है सब यह सब मेखला चादर जो आप लोगों को दिखाने वाला हूं जिसका तो कफ मैं अब ऑले मैं यह सब कलर ते्टिवल बने हुए हैं इसमें से एक पीज़ा भी है जो पुरा लैटेस है उसका होना बाकी है तो फ्रेंस यही सब का मेखला चादर का पूरे डिटेल, डिजाइन, कलर, कॉम्बिनेशन, टेक्शर मैं आपको दिखाने का कोसिस करूँगा तो फ्रेंस आगे बढ़ने से पहले मैं अननिया स्टोर में आपका स्वागत करता हूँ अगर आप हमारे इस यूटूब चैनल पे नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, साथ और साथ बेर आइकन को प्रेस कर लीजे ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलता रहे तो फ्रेस बढ़ते हैं आगे पहला जो मैं आपको मेखला चादर दिखाने वाला हूँ बिना खौले पहले आपको दिखाता हूँ इसको जो मैट्रियल है कैसा पाथ बाई एरी जी हां नेचरल फाइवर है जो कैसा पाथ है वो रौ फॉर्म आफ मालवरी सिल्क है तो यह ज चादर जो उपड़ की साइट में जो होता है वो जो मैं खैला है वोब और का लुट फॉर्म पर यहां पर देखने अज़सा है एक जो है दिफ ग्रे में नेच्राल डाइए और सभी के साथ आपको ब्लाउस पीज मिलता और यह जो है यह नेचरिल कलर में है जो कैसा आड़ अधर जो नेचरिल कलर है वह बेज मेटरियल वह है और जो डिजाइन ठ्रेड यहां पर हमने यूज किया है वह है मोगा घिसा एंड एरी सिल्क जी है तो यह था मेख़ा अभी में इसका चादर आपको दिखाता हूं तो जो चादर है वो दोनों तरफ ही सेम पैटन होता है देखिए फ्रेंज यह पूरा बोडी में आपको यह वाला बूता मिलता है देख सकते हैं थोरा सा अलग है और यह देखिए फ्रेंज और जो बेज मेट्रियल है वो नेच्छरिल कलर है कैसा पाथ और अरी सिल्क तो यह ने तो सिल्क का और अंचल है और जो आपका आपका अरी सिल्क सीफी नेचरल कलर है यह आज का हमारा पहला पहला जो प्यूर सिल्क और जो मैट्रियल है वो है कैसा पादबाई एरी सिल्क तो बढ़ते हैं अगले महला तो यह जो कलर है यह डीप इंडिगो डाई है एंड जो डिजाइन मोटीव आप देख रहे हैं एसमिस ट्रेडिशनल मोटीव है और जो डिजाइन फ्रेड के लिए हमने जो यान जो ठ्रेड यूस किया है वह भी आपका एरी सिल्क है तो यह सबसे पहले जो इसके साथ आपको मिलता है ब्लाउस पीस के साथ बोर्डर जो चादर में स्टीच होता है फेंस पहले मैं आपको यह दिखा देता हूँ कि जो चादर है एक चादर को जो फ्लॉवर से हमने जो चादर के बारे में बिया कर दो यह चादर को आगे एंडिगो डाइ आप देख पारें पूरो बोडी में ये वाला भूटा मिलता है पूरो बोडी में आपको ये वाला भूटा मिलता है और जो डिजाइन ठ्रेड जो धार्गा हमने यूज किया दिजाइन के लिए वह भी Aries Silk है natural dye में जो बेज है वो भी प्योर एडी सिल्ख है नेचरिल इंदिगो डाय और यह देखें यह फुली ट्रेडिशनल मोटीव है जो यहां पे जो एसमिस ट्रेडिशनल मोटीव हमने यूज किया है वह है हिंखाप अब देख पा रहे हिंखाप और इसका भी जो फ्रिंजेस है वह बन मैक्सिमम प्रोडक्स में कहाते हैं यह फूल को बनादेते हैं है यह हमारे प्रोडक्स टैलि मूंबए जब चाइब भुटा मिलता है और मेखेला में हाफ होता है क्योंकि देखें हाफ जब अब प्लक करते हैं तो यह ठीड़ जब ड़ब और चाडर से ठाथा जब पहनते हैं तो यह देखें यह नेचुरिल इंडी वर डाइ मेखेला चादर इसका यह जो मेखला चादर है आप देख पर है इसमें हमने तीन चीज चार चीज यूज़ किया है पहला जो डिजाइन ट्रेड है यह आपको जो कलर दिख रहा है यह है एरी सिल्क और साथ में हमने सिल्वर गुना भी यूज़ किया है और जिसका मैट्रियल है वह है कॉटन बाई नूनी पाथ जिहां सिल्क कॉटन ब्लेंड है और यह भी आसमेस ट्रेडिशनल मेखला चादर है इसका जो कलर कंभीनेशन है यह बहुत ही बढ़ा स्वीट कलर है ने अगेशनल मौटीव है और इसका पर क्रेंस यह है मेखेला पीस एंड जो डिजाइन जो मैं आपको दिजाइन दिखाता हूं जो डिजाइन है यह भी ट्रीशनल डियाइन है देखे खिंखाब के साथ आपको गॉस्बूता मिलता यह यह चोटा चोटा आपको दीख रहा है यह एक्चली गॉस्प भूटा है तो यह है मेखला एंड ब्लावस पीस यह देखिए आपको ब्लावस पीस के लिए भी एक एक्स्ट्रा बॉडर यहां पर मिलता है यह देखिए अभी इसका जो चादर है अज को टोटल दो मेखला और चादर का पल्ला है इसमें दो ट्रेडिशनल मोटीवस है एक है खिंखा पेख गॉस बुटा जो कलर है बहुत ही बढ़िया कलर है आप भी देखिए बहुत ही बढ़िया कलर कॉंबिनेशन है इसका जो मैट्रियल है वह है कॉटन बाई नूनी पाथ एंड डिजाइन फ् ली उप Pea अप्लोड कर रख रख है इस चैनल पे जिसका लिंक मैंने इथी बटन पर दे दिया है अप और भी डिटेल्स के लिए हमें वा suggests भी कर सकते हैं वाट्सब का नंबर भी मैंने इप मैंने इंडी परिंदेन कर दिया है और साथ यस इस पूर जैनाल प्र पया या यह देखिए सबसे पहले मैं आपको blouse piece बाउस कीश के साथ ही आपको extra blouse piece का बॉरडर मिलता है यह देखिए मैं थोड़र सा close करके दिखाता हूँ इसमें कलर है इसको जो design thread है वह पूरेवर इरी और जो एरी सिल्क है यहां पर यह तर्मरीक डाई जी हां टर्मरीक से डाई किया गया है और इसको जो material है फ्योर सिल्क तो आज कर दिखा रहा हूं और यह जो मेखला चादर है फ्रेंस प्लाऊइस छोड़ के सबीछ पीर चीज़र डी है देखे यह मेखला हो चुका है मैं ओच Q ऐडा हो चुका है तो मैखला की मेखला को जो डीजाइन है J maya निएम जो आफ यह लोगन आपको फिर्फार में तो भीक्ति है बहुत मेकुन फेशन है इस इसका मेखला पीश यह एकसरल पाहरा है i a स्टिच कराना है और यह प्योर सिल्ख मेखला चादर है देखे फेंस यह है इसका चादर साथ में साइड बोडर अरलेडी स्टिच कर दिया गया है यह है चादर यह देखे फ्रेंस पुरा बोडी में आपको यह वाला मोटीव मिलता है देख सकते हैं कलर कॉंबिनेशन बहुत ही बढ़िया है प्योर सिल्क में खिला चादर है मैं थोड़ा सा आचल आपको होल्ड करके दिखाता हूँ यह देखे इसका कलर कॉंबिनेशन बहुत ही बहतरी नहीं है इसका भी जो बेज कलर आपको दिख रहा है यह सिल्का नेचरल कलर है यहां पर डाई यूज किया गया है यह सिर्फ डिजाइन ट्रेड के लिए डाई यूज किया गया है तो फ्रेंस मेखला चादर आने वाला है और कुछ सारी भी आएंगे तो आज का जो निव एरेवल्स का जो लास्ट मेखला चादर मैं आपको दिखा रहा हूं वह भी प्योर एरिस सिल्की ही है नेचरल डाइ में सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं मेखला एंड ब्लाउज पीस तो यह में यह जो मेखला पीस मेखला पीस के साथ ही आपको मिलता है ब्लाउज पीस एंड साइड बोडर जैसा कि मैंने मेखला चादर में आपको दिखाया था कि साइड बोडर चादर में स्टीच होता है इसलिए साइड बोडर भी बोलते हैं और साथ में आपको यह वाला पुरा चादर का बोड़ी में आपको यह वाला बूटा मिलता है और पल्ला जो है उसका डिजाइन देखे डिजाइन जो यूज किया गया है बहुत बढ़िया है डिजाइन ट्रेड एरिस सिल्क है और यह चादर भी रेडी है सिर्फ आपको फ्लावर्स बने हुए है तो इसका भी जो मैट्रियल है वो प्योर सिल्क मेखला चादर है तो यह सब मेखला चादर जो आज का हमारा निव एरावल जो है तो फ्रेंस यह सभी जो मेखेला चादर है वह एक्षिली जो हमारा भी हो फेस्टिवल आने वाला है उस पर बेस होके उसका जो कलर कॉंबिनेशन जो की रॉंगाली भी हो आने वाला है तो हम लोग भी थोरा सा अच्छा कलर कॉंबिनेशन देने का कोशिस करते हैं अगर आपको लगता है कि इससे बैटर कलर कॉंबिनेशन आप भी हमें दे सकते हैं प्लीस कॉमेंट करके हमें एडवाइस कीजिए सजेशन दीजिए हम उससे इंप्लिमेंट करेंगे तो अगर आपको यह हमारा वीडियो सही लगा यह जो हमने इंफोमेशन आपको दिया वह अगर आपको ठीक लगता है तो हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और फ्रेंस हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब करना भी मत भूलिएगा तो फ्रेंस हम नेक्स मंडे को मिलेंगे नए कलेक्शन के साथ निव एनवल्स के साथ अब तक के लिए झाल झाल